प्रेंस आज में आपसे ऐसे लोकोमोटिव के बारे में बात करने वाला हूँ जो इंडिया का पहला 12,000 होस्पावर का फ्रेट लोकोमोटिव है जिसका नाम है वेक्ट्वेल फ्रेंस ये लोकोमोटिव फ्रांस की कमपनी अलस्टिंग और मिनिस्ट्री ओफ रेलवे के जॉइन्ट विंचर फैक्ट्री में तयार होगा अब बात करें ये फैक्ट्री की तो ये फैक्ट्री बिहार के गैपिटल पतना से 284 किलोमेटर नौर्थीस्ट में मधेपुरा में 250 सेकड में बनाई गई है ये फैक्ट्री इसे 800 लोकोमोटिव अगले 11 साल में बनाएगी इस फैक्ट्री में पहले पांच एंजिन्स बाहर से लाके असंबल किया गया है और बाकी के बचे 795 एंजिन्स यहां इस फैक्ट्री में मेकिन इंडिया केंपेइन के थ्यान में रख 12,000 होर्सपावर का है तो यह पावर अपने भाई वेग 9 से ओल्मोस्ट डबल है बात करें वेग 9 के पावर की तो उसका पावर था 6,120 होर्सपावर और वेग 12 का पावर उससे ओल्मोस्ट डबल है यह लोकोमोटिव स्पेशली डीएफसी यानि डेडिकेटीड फ्रेट को दोर के लिए बनाया गया है बात करें इसके कुछ special features की तो इसके features बागी locomotive से बहुत ही अच्छे है इस locomotive में air conditioner, heater, food preparing equipment जैसे की microwave वगेरा और refrigerator अब बात करते हैं इसके technical specifications की तो friends जैसे की मैंने आपको बताया यह locomotive 12,000 horsepower का है जो की 6,000 ton का load 100 to 120 km per hour की speed से आराम से कीच सकता है बात करें इसके wheel के diameter की तो वो है 1215 mm और इसमें regenerating braking system लगाया गया है तो अब यह regenerating braking system क्या है तो friends ऐसे wheels में जब brake लगाया जाती है तो उसका power lose नहीं होता उसे store किया जाता है और जरूरत पढ़ने के उसे use किया जाता है friends अब बात करते हैं इसके कुछ financial aspects की तो यह locomotive इंडियन realways और फ्रांस की company Elstam के joint venture से बनाया गया है और इंडियन realways का यह कहना है कि 2028 टक ऐसे 800 locomotive बनाया जाएंगे जिसकी लागतों की लगबग 19,904 करोड इस पूरे project को बनाने के लिए making India companion को बहुत ही ध्यान में रखा गया है इसके जलते इसके brakes और couplers इंडिया में ही बनाया जाएंगे अगर बात करें इसके couplers की तो इस couplers में बनाये गए raw materials इंडिया से ही पर्चिस किया जाएगा इस यह थी कुछ छोटी सी information वेक 12 के भारे में अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब किजिए